नमस्कार, मैं हूं नेहा शाहीन, Bihari news में आपका स्वागत है। आज है 1 December, दिन रविवार। खबरों की ओर बढ़ने से पहले नजर डालते हैं सुर्खियों पर। Bihar vidhansabha में 150 प्लस पदों पर भर्ती आवेदन की अंतिम तारीख है 13 December 2024। आधिकारिक वेबसाइट पर जाकर करें आवेदन। आज से कई नियमों में होंगे बदलाव, gas cylinder की कीमतों में बदलाव, बैंकों में 8 दिन रहेगी छुट्टी। आज से स्कूलों की टाइमिंग में बदलाव, अब 9:30 बजे से 4 बजे तक चलेगा क्लास। ठंड के कारण Bihar में स्कूलों का समय बदला। पाँच हजार पाँच सौ पैक्सों में कृषि यंत्र बैंक होगा स्थापित, किसानों को रियायती दर पर मिलेगा कृषि यंत्र, सहकारिता विभाग ने प्रस्ताव किया तैयार। मनोज बाजपेयी को वजन बढ़ने से लगता है डर, इस कारण से रात को खाना नहीं खाते हैं अभिनेता मनोज बाजपेयी। स्वस्थ जीवन शैली से फिट है मनोज बाजपेयी। क्या कैब ड्राइवर आपसे बदतमीजी करता है? कैब ड्राइवर को ऐसे सिखाए सबक, ऐसे करने से मिलेगी सजा। और जडेजा ने गंभीर के कोच बनने के समर्थन में दी राय। गंभीर के आकलन के लिए 6 महीने कम जडेजा का बयान, टीम में उतार चढ़ाव होते हैं। अब खबरें विस्तार से। सीमा सुरक्षा बल ने बीते 21 नवंबर 2024 को constable पदों के लिए sports quota के तहत भर्ती की अधिसूचना जारी की थी। अधिसूचना के मुताबिक इस भर्ती में कुल 275 रिक्त पदों पर पुरुष और महिला उम्मीदवारों का चयन किया जाना है और इसके लिए आज से आवेदन किया जा सकता है। योग्यता की हम बात करें तो उम्मीदवारों को किसी मान्यता प्राप्त बोर्ड से 10वीं कक्षा पास होना चाहिए। इसके अलावा उन्हें विभिन्न खेलों में राष्ट्रीय और अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर भागीदारी का अनुभव भी होना चाहिए। न्यूनतम उम्र 18 वर्ष और अधिकतम उम्र जो है 23 वर्ष होनी चाहिए। उम्र की गणना 1 जनवरी 2025 के आधार पर की जाएगी। वही आरक्षित वर्गों के लिए उम्र सीमा में छूट दी गई है। इच्छुक उम्मीदवार B S F dot G O V dot in पर जाकर 1 December 2024 यानी कि आज से 30 December 2024 तक ऑनलाइन आवेदन कर सकते हैं। आज यानी 1 December 2024 से कई महत्वपूर्ण नियमों में बदलाव होंगे, जिसका असर उपभोक्ताओं की रोजमर्रा की जिंदगी पर पड़ेगा। gas cylinder की कीमतों में बदलाव हो सकता है, जबकि ओटीपी धोखाधड़ी रोकने के लिए टेलीकॉम कंपनियों को ट्रेसेबिलिटी सुनिश्चित करनी होगी। क्रेडिट कार्ड नियमों में भी बदलाव होंगे, जैसे यस बैंक फ्लाइट और होटल रिवार्ड पॉइंट सीमित करेगा और एचडीएफसी बैंक लाउंज एक्सेस के लिए तिमाही खर्च बढ़ाएगा। आधार अपडेट 14 December तक मुफ्त रहेगा। December में बैंकों में 8 दिन छुट्टी रहेगी, जिसमें 1, 8, 14, 15, 22, 25, 28 और 29 December शामिल है। Bihari Birthday में आज बात करेंगे बॉलीवुड के महान पार्श्व गायक Bihar के सुपौल जिले के निवासी Udit Narayan की, जिनका जन्म 1 December 1955 को हुआ था।
1980 के दशक में प्लेबैक सिंगिंग से अपने करियर की शुरुआत करने वाले Udit Narayan ने हिंदी, भोजपुरी, मैथिली, तमिल, तेलुगु, मलयालम और कई अन्य भाषाओं में अपनी आवाज का जादू बिखेरा है। उनके हिट गानों में Papa Kehte Hain, बड़ा नाम करेगा, मेहंदी लगा के रखना, परदेसी परदेसी और चांद छुपा बादल में शामिल है। चार बार राष्ट्रीय फिल्म पुरस्कार और पांच बार फिल्म फेयर पुरस्कार से नवाजे जा चुके हैं। Udit Narayan को 2009 में पद्मश्री और 2016 में पद्म भूषण जैसे प्रतिष्ठित सम्मान से नवाजा गया है। अगर आपने वर्ष 2022-24 में इंटरमीडिएट परीक्षा पास की है और आप अविवाहित हैं तो आपको मुख्यमंत्री Kanya Utthan Yojana के तहत 25,000 की प्रोत्साहन राशि प्राप्त करने का मौका मिल रहा है। इस योजना के तहत Bihar राज्य सरकार अविवाहित लड़कियों को उनकी शिक्षा को बढ़ावा देने के लिए वित्तीय सहायता प्रदान कर रही है। आवेदन की अंतिम तिथि 20 December 2024 है। हमारी स्क्रीन पर दिखाए गए इस वेबसाइट पर जाकर आवेदन किया जा सकता है। किसी तरह की तकनीकी सहायता के लिए हमारे स्क्रीन पर दिखाए गए ये दोनों नंबरों पर कॉल कर सकते हैं। इसके अलावा हमारे स्क्रीन पर दिखाए गए इस ईमेल आईडी पर जाकर हेल्प ले सकते हैं। आज से Bihar के सरकारी स्कूलों में सुबह साढ़े नौ बजे से लेकर शाम चार बजे तक कक्षाएं जो हैं आयोजित की जाएंगी। शिक्षा विभाग ने इसे लेकर पहले ही अधिसूचना जारी कर दी है। ये नया समय सारणी 21 नवंबर को जारी किया गया था और आज से लागू हो जाएगा। नई समय सारणी के अनुसार सुबह साढ़े नौ बजे से दस बजे तक प्रार्थना, बच्चों का गेटअप, पोशाक, बाल और नाखून की जांच होगी। इसके बाद सुबह दस बजे से लेकर चार बजे तक आठ पीरियड होंगे जिनमें कक्षाएं लगेंगे। लंच ब्रेक बारह बजे से लेकर बारह बज के चालीस मिनट तक होगा और स्कूल के आठवीं घंटी तीन बजकर बीस मिनट से लेकर चार बजे तक चलेगी, जिसके बाद स्कूल की छुट्टी होगी। Bihar vidhansabha में सिक्योरिटी गार्ड सहित डेढ़ सौ से ज्यादा पदों पर भर्ती निकली है। आवेदन की प्रक्रिया बीते 29 नवंबर से शुरू है और आवेदन की अंतिम तारीख है 13 December 2024। इस भर्ती में उम्मीदवारों के लिए मान्यता प्राप्त बोर्ड से दसवीं बारहवीं पास होना जरूरी है। ड्राइवर के पद के लिए L M V, H M V driving licence की आवश्यकता होगी, जब जबकि डाटा एंट्री ऑपरेटर के लिए टाइपिंग स्पीड भी जरूरी है। आयु सीमा की अगर हम बात करें तो सामान्य उम्मीदवारों के लिए न्यूनतम उम्र 18 वर्ष है और अधिकतम उम्र जो है 25 साल है, जो 1 जनवरी 2024 के आधार पर तय की जाएगी। जबकि ड्राइवर, ऑफिस अटेंडेंट और डाटा एंट्री ऑपरेटर के लिए आयु सीमा 18 से 37 वर्ष निर्धारित की गई है। इच्छुक उम्मीदवार ऑफिशियल वेबसाइट हमारे स्क्रीन पर दिखाए गए इस वेबसाइट पर जाकर आवेदन कर सकते हैं।
मुख्यमंत्री नीतीश कुमार के नेतृत्व में Bihar सरकार ने सूचना और जनसंपर्क विभाग के माध्यम से Bihar Social Media एवं ऑनलाइन मीडिया नियमावली 2024 को मंजूरी दी है। इस नई नियमावली के तहत social media influencer, web media और मोबाइल ऐप संचालकों को विज्ञापन प्रसारण के लिए एक सूचीबद्धता प्रक्रिया के माध्यम से अनुमति मिलेगी। इसके लिए वेबसाइट पर न्यूनतम पचास हजार यूनिक यूजर्स और एक लाख से ऊपर Facebook, YouTube, Instagram, Twitter followers वाले व्यक्तियों या कंपनियों को सरकारी विज्ञापन प्रसारित करने की अनुमति मिलेगी। Social Media इन्फ्लुएंसर या न्यूज ऐप संचालक अब ऑनलाइन आवेदन कर सकते हैं और संबंधित कागजात के साथ सूचना और जनसंपर्क विभाग को भेज सकते हैं। आवेदन की अंतिम तारीख 15 December 2024 तक है। ज्यादा जानकारी के लिए सूचना एवं जनसंपर्क ज्यादा जानकारी के लिए सूचना और जनसंपर्क विभाग की वेबसाइट हमारे स्क्रीन पर दिखाए गए इस वेबसाइट पर जाकर ले सकते हैं। मधुबनी के स्थापना दिवस के मौके पर आज मिथिला चित्रकला संस्थान विश्व का सबसे लंबा Mithila painting बनाने का आयोजन करने जा रहा है, जो कुल 2000 फीट लंबा होगा। इस ऐतिहासिक आयोजन में 1000 से अधिक कलाकारों को आमंत्रित किया गया है। ये कार्यक्रम कला, संस्कृति एवं युवा विभाग और उद्योग विभाग Bihar सरकार के संयुक्त तत्वाधान में आयोजित हो रहा है। कार्यक्रम सुबह आठ बजे से शुरू होगा और एक ही दिन में पेंटिंग पूरा करने का लक्ष्य रखा गया है। कलाकारों को पेंटिंग सामग्री किट कलाकारों को पेंटिंग सामग्री किट, भोजन, नाश्ता और मानदेय प्रदान किया जाएगा। अगर आप भी पेंटिंग की कला जानते हैं, चित्रकला जानते हैं तो आप इसमें भाग ले सकते हैं। तो आप इसमें भाग ले सकते हैं। इसके लिए आपको मिथिला चित्रकला संस्थान की वेबसाइट हमारे स्क्रीन पर दिखाए गए इस वेबसाइट पर जाना होगा, आवेदन फॉर्म डाउनलोड करके भरना होगा और, और फॉर्म भर के हमारे स्क्रीन पर दिखाए गए इस ईमेल या हमारे स्क्रीन पर दिखाए गए इस व्हाट्सएप नंबर पर भेजना होगा। अगर आप उबर कैब में सफर कर रहे हैं और ड्राइवर आपसे बदतमीजी कर रहा है तो आप उसे सबक सिखा सकते हैं। बता दें, उबर ऐप में एक खास ऑडियो रिकॉर्डिंग फीचर होता है। यदि आपके साथ कुछ ऐसा होता है तो आप ऐप के ब्लू आइकन पर क्लिक करके अपनी राइड का ऑडियो रिकॉर्ड कर सकते हैं। यह फीचर आपकी और ड्राइवर की सुरक्षा के लिए डिजाइन किया गया है। इसके अलावा कैब में बैठने से पहले ड्राइवर की प्रोफाइल चेक करें और राइड के बाद अपना लाइव लोकेशन किसी करीबी व्यक्ति को जरूर शेयर करें। अगर ड्राइवर चाइल्ड लॉक लगाता है तो तुरंत उसे सूचित करें। किसी भी परेशानी के मामले में उबर ऐप पर रिपोर्ट और हेल्प ऑप्शन का इस्तेमाल करें या कंपनी को ईमेल करें। Bihar सरकार ने हाल ही में मुख्यमंत्री वाहन चालक कल्याण योजना 2024 की घोषणा की है। इस योजना के तहत चालकों को चिकित्सा सुविधाओं, जीवन बीमा, स्वास्थ्य बीमा और दुर्घटना बीमा का लाभ मिलेगा। इसके अतिरिक्त वाहन चालकों को भारी मोटर वाहन चालान प्रशिक्षण और रिफ्रेशर ट्रेनिंग भी दी जाएगी।
परिवहन मंत्री शीला कुमारी ने इस योजना के बारे में जानकारी देते हुए कहा कि योजना का शुभारंभ जल्द ही होगा और इसके लिए सॉफ्टवेयर तैयार किया जा रहा है। योजना का लाभ लेने के लिए वाहन चालकों को निबंधन कराना होगा, जिसके बाद उन्हें विभिन्न स्वास्थ्य सेवाओं, चश्मे वितरण, चालक सीट निर्माण और ई श्रम पोर्टल पर निबंधन जैसी सेवाओं का लाभ मिलेगा। Bihar के शिक्षा विभाग ने स्कूलों की छुट्टियों को लेकर बड़ा बदलाव किया है। एसीएस के के पाठक द्वारा दिए गए आदेशों को पलटते हुए अब जिलाधिकारी को ये अधिकार दिया गया है कि वे प्रचंड गर्मी और कड़ाके की ठंड में स्कूलों की छुट्टी की घोषणा खुद कर सकेंगे। पहले के आदेश के तहत के के पाठक ने गर्मी और ठंड में भी स्कूल खोलने का निर्देश दिया था, जिस जिससे शिक्षकों और बच्चों को काफी परेशानी का सामना करना पड़ा था। अब शिक्षा विभाग ने ठंड में स्कूलों को बंद करने का निर्णय लिया है और इस बार जिलाधिकारी अपने स्तर पर तापमान के आधार पर छुट्टियों का ऐलान करेंगे। Bihar सरकार किसानों की मदद के लिए एक और महत्वपूर्ण कदम उठा रही है। राज्य सरकार ने जून तक 5,500 पैक्सों में कृषि यंत्र बैंक स्थापित करने की योजना बनाई है। सहकारिता विभाग ने इसके लिए प्रस्ताव तैयार कर लिया है, जिसे मंत्रिमंडल से स्वीकृति मिलनी बाकी है। इस योजना का उद्देश्य किसानों को रियायती दर पर आधुनिक कृषि यंत्र उपलब्ध कराना है। अब तक मुख्यमंत्री हरित कृषि संयंत्र योजना के तहत दो हजार नौ सौ अठहत्तर पैक्सों में पंद्रह हजार चार सौ संतानवे कृषि यंत्र स्थापित हो चुके हैं, जिन पर तीन सौ इकतालीस दशमलव चार छह करोड़ रुपए खर्च हो चुके हैं। इस योजना का मुख्य उद्देश्य लघु और सीमांत किसानों को आधुनिक कृषि उपकरणों का लाभ प्रदान करना है। केंद्रीय गृह मंत्रालय द्वारा 2024 में जारी की गई रैंकिंग में पटना का राजीव नगर थाना देश के सातवें सर्वश्रेष्ठ थाने के रूप में चुना गया है। ये थाना Bihar का नंबर एक थाना भी बना है। केंद्रीय टीम ने डेढ़ महीने पहले पटना में थानों का निरीक्षण किया था, जिसमें 150 से अधिक मापदंडों के आधार पर थानों का सर्वे किया गया। इन मापदंडों में पुलिसकर्मियों का व्यवहार, सुविधाएं, सुरक्षा, सीसीटीवी कैमरे और महिला हेल्प डेस्क जैसी व्यवस्थाओं का विशेष ध्यान रखा गया। इस रैंकिंग का उद्देश्य पुलिस थानों के प्रदर्शन को मान्यता देना और सुधार के लिए प्रेरित करना है। Bihar के जाने माने एक्टर मनोज बाजपेयी को एक डर बहुत सताता है और वे है वजन बढ़ने का डर। और इसी डर के चलते अभिनेता पिछले चौदह सालों से रात का खाना नहीं खाते हैं। मनोज बाजपेयी बताते हैं कि उन्हें डॉक्टर ने ये सलाह दी थी कि रात में जल्दी खाना खा लिया करें ताकि खाना जो है अच्छे से पच सके, लेकिन व्यस्तता के चलते वे इसे अपनाने में असमर्थ रहे। इसलिए मनोज बाजपेयी ने रात का खाना ही छोड़ दिया, क्योंकि उनको एक सर्वे से पता चला है कि रात को खाना न खाने से वजन कंट्रोल रहता है। स्वस्थ जीवन शैली के कारण आज भी वे न केवल फिट और स्वस्थ हैं, बल्कि उनका वजन भी सालों से नियंत्रण में है।
अगर आप ओ एल एक्स पर सामान खरीदते हैं या बेचने का काम करते हैं तो सतर्क रहें। बता दें, जलसाज अब ओ एल एक्स पर सामान बेचने वाले को निशाना बना रहे हैं। ये जलसाज आपको कॉल करके सामान खरीदने का वादा करते हैं, लेकिन असल में उनका मकसद आपका पैसा उड़ा लेना होता है। वे आपको यूपीआई ऐप्स जैसे गूगल पे या फोन पे के जरिए पैसे ट्रांसफर करने के लिए कहते हैं। फिर एक एसएमएस भेजा जाता है जिसमें रिक्वेस्ट मनी का जिसमें रिक्वेस्ट मनी का ऑप्शन होता है। अगर आप इसे बिना समझे एक्सेप्ट कर देते हैं और यूपीआई और यूपीआई पिन डालते हैं तो आपके अकाउंट से पैसे कट जाते हैं। इसलिए ध्यान रखें कि ऐसे एसएमएस को कभी एक्सेप्ट ना करें और हमेशा डिक्लाइन पर क्लिक करें। अगर कोई संदेह हो रहा है तो आप तुरंत एक नौ तीन जीरो पर कॉल करके शिकायत दर्ज करवाएं। भागलपुर जिले में जल्द ही एक नई फोर लेन सड़क का निर्माण शुरू होगा। सरकार ने इस परियोजना के लिए फाइनेंशियल बिड खोलते हुए निर्माण कंपनी का चयन कर लिया है। गुरुग्राम की वीकेएस कंसल्टेंसी ने 30 लाख रुपए की बोली लगाई, जिसमें 18 प्रतिशत जीएसटी जोड़कर कुल राशि 36 लाख रुपए बनती है। इस परियोजना के तहत भागलपुर और नौगछिया के बीच फोर लेन सड़क बनाई जाएगी। सड़क निर्माण के बाद भागलपुर जीरो माइल से विक्रमशिला सेतु तक 800 मीटर का अप्रोच रोड और नौगछ और नौगछिया तक 9 किलोमीटर लंबा रोड नेटवर्क तैयार होगा। इससे जिले में जाम की समस्या में कमी आएगी। पश्चिमी विक्षोभ की सक्रियता के चलते Bihar में ठंड का असर अब तेजी से बढ़ने लगा है। खासकर पहाड़ों पर हो रही बर्फबारी ने ठंड को और बढ़ा दिया है, जिससे ये संकेत मिल रहे हैं कि अगले कुछ दिनों तक ठंड का दौर लंबा चल सकता है। आज यानी एक December को Bihar में शुष्क पछुआ हवा चलेंगी, जिसके कारण दिन और रात के तापमान में तेजी से गिरावट हो सकती है। अनुमान है कि न्यूनतम तापमान तीन से चार डिग्री तक गिर सकता है। इसके साथ ही ठंड में इजाफा होने से जनजीवन पर भी असर पड़ सकता है। Bihar के पूर्व मुख्यमंत्री और सूक्ष्म लघु एवं मध्यम उद्योग मंत्री जीतन राम मांझी ने एक महत्वपूर्ण घोषणा की है। उन्होंने कहा कि राज्य में जल्द ही पांच जिलों में टेक्नोलॉजी एक्सटेंशन सेंटर खोले जाएंगे, जिनमें सबसे पहले केंद्र गया जिले में बनाया जाएगा। इसके अलावा राजगीर, रोहतास, दरभंगा और सारण जिलों में भी ये सेंटर स्थापित किए जाएंगे। उन्होंने Social Media पर जानकारी देते हुए कहा कि हमारे मंत्रालय ने गया में 125 करोड़ की लागत से टेक्नोलॉजी सेंटर खोलने की अनुमति दे दी है। भूमि चयन की प्रक्रिया शुरू हो गई है और जल्द ही निर्माण काम भी शुरू हो जाएगा। Bihar vidhansabha में बेतिया राज संपत्ति विधेयक 2024 के पारित होने के बाद अब राज्य सरकार ने इस जमीन पर कब्जा करने वालों के खिलाफ कड़ी कार्रवाई करने की तैयारियां शुरू कर दी है। भू राजस्व मंत्री भू राजस्व मंत्री डॉक्टर दिलीप जायसवाल ने इस बात की पुष्टि की है कि जिन लोगों ने बेतिया राज की जमीन पर संपत्ति किया है उनसे ये जमीन वापस ली जाएगी। इस मामले में के के पाठक को जिम्मेदारी सौंपी गई है। बता दें कि बेतिया राज के पास लगभग पंद्रह हजार तीन सौ अंठावन एकड़ जमीन थी, जिसकी अनुमानित कीमत सात हजार नौ सौ साठ रुपए करोड़ है। ये जमीन अब राज्य सरकार अपने नियंत्रण में लेने जा रही है।
पूर्व केंद्रीय मंत्री और राष्ट्रीय लोक मोर्चा के राष्ट्रीय अध्यक्ष उपेंद्र कुशवाहा ने Bihar के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार की महिला संवाद यात्रा का समर्थन करते हुए कहा कि ये यात्रा बिल्कुल सही दिशा में उठाया गया कदम है और इसके जरिए सरकार को जनता से फीडबैक मिलेगा, जो कि बेहद अहम है। उन्होंने विरोधी उन्होंने विरोधी दल उन्होंने विरोधी दलों को भी आड़े हाथों लेते हुए कहा कि विपक्ष को जो कहना है वे कहने दीजिए, लेकिन नीतीश कुमार को अपनी यात्रा जो है जारी रखना चाहिए। सीएम नीतीश कुमार की ये महिला संवाद यात्रा 15 December से शुरू होगी, जिसका उद्देश्य राज्य भर में महिलाओं के लिए चलाई जा रही योजनाओं और योजनाओं की समीक्षा करना है। Bihar के मधेपुरा से सांसद पप्पू यादव को एक बार फिर धमकी मिली है। इस बार उन्हें 24 घंटे का अल्टीमेटम दिया गया है। धमकी लॉरेंस बिश्नोई गैंग की ओर से दी गई है। बीते दिन मीडिया ने उनसे पूछ लिया कि बुलेट प्रूफ गाड़ी सरकार मुहैया कराती है, फिर पप्पू यादव के दोस्त ने कैसे ये गिफ्ट में दे दी। इस पर पप्पू यादव भड़क जाते हैं, कहा और और उन्होंने कहा कि हर नागरिक को अपनी सुरक्षा के लिए बुलेट प्रूफ गाड़ी रखने का अधिकार है। उन्होंने सत्ता पक्ष पर निशाना साधते हुए पूछा कि आपके बाप, दादा, नाना सबको जेड प्लस सुरक्षा चाहिए, लेकिन आप दूसरों की जिंदगी पर राजनीति करते हैं। भारतीय क्रिकेट टीम के पूर्व बल्लेबाज अजय जडेजा ने भारतीय टीम के मुख्य कोच गौतम गंभीर का समर्थन किया है, खासकर तब जब गंभीर की आलोचना की जा रही है। जडेजा का मानना है कि गंभीर की नई भूमिका में इतने कम समय में उनका आकलन करना जल्दबाजी होगी। जडेजा ने कहा कि किसी के प्रदर्शन का मूल्यांकन करने के लिए छह महीने का समय बहुत ही कम है। बता दें, गंभीर को इस साल जुलाई में राहुल द्रविड़ के कार्यकाल के बाद भारतीय टीम का कोच नियुक्त किया गया था। हालांकि उनके नेतृत्व में भारत ने कुछ सफलता और कुछ हार भी देखी, जिनमें न्यूजीलैंड के खिलाफ जीरो तीन से हार शामिल है। लेकिन जडेजा का कहना है कि किसी को उनके प्रदर्शन को लेकर जल्दी निर्णय नहीं लेना चाहिए, क्योंकि हर टीम में उतार चढ़ाव आते रहते हैं। कई कारणों से दर्ज है भारत के इतिहास में आज की तारीख। आज ही के दिन सन 1933 में कोलकाता और ढाका के बीच विमान सेवा की शुरुआत हुई थी। आज ही के दिन सन उन्नीस सौ उनसठ में बाहरी अंतरिक्ष से पृथ्वी का पहला रंगीन फोटो लिया गया था। आज ही के दिन सन उन्नीस में नागालैंड भारत का सोलहवां राज्य बना था। आज के दिन सन उन्नीस सौ इक्यानवे में एड्स जागरूकता दिवस की शुरुआत हुई थी। आज ही के दिन सन 2008 में Bihar vidhansabha के पूर्व अध्यक्ष शिव चंद्र झा का निधन हो गया था। आज ही के दिन सन उन्नीस सौ बानवे में भावना कांत का जन्म हुआ था। ये भारतीय वायुसेना की पायलट थी। Social Media और अन्य प्लेटफॉर्मों पर एक पत्र वायरल हो रहा है, जिसमें दावा किया जा रहा है कि telecom regulatory authority of India यानी कि टीआरएआई ने 5G mobile tower स्थापित करने की अनुमति दी है। लेकिन हम आपको बताना चाहते हैं कि ये जानकारी पूरी तरह से गलत है, फर्जी है। टीआरएआई ने कभी भी इस तरह का कोई पत्र जारी नहीं किया है और ये पत्र एक धोखाधड़ी का हिस्सा हो सकता है। पीआईबी फैक्ट चेक ने भी इस पत्र को फर्जी करार दिया है। आपको सतर्क रहने की जरूरत है। यदि आपके पास भी ऐसा कोई पत्र या संदेश आता है तो कृपया उसे नजरअंदाज करें।
Bihar पर्यटन में आज बात विक्रमशिला खंडहर की होगी। Bihar के भागलपुर जिले में स्थित विक्रमशिला खंडहर पाल वंश की समृद्ध शैक्षिक और सांस्कृतिक धरोहर का प्रतीक है। यहाँ स्थित प्राचीन विक्रमशिला विश्वविद्यालय आठवीं शताब्दी में राजा धर्मपाल द्वारा स्थापित किया गया था और ये एक समय विश्व भर के बौद्ध विद्वानों का प्रमुख अध्ययन केंद्र हुआ करता था। इसका विस्तृत परिसर जिसमें गोम्पा, स्तूप, मठ और मंदिर शामिल थे, आज भी दर्शकों को पाल वास्तुकला की भव्यता और तांत्रिक बौद्ध धर्म के अध्ययन की समृद्धि की गवाही देता है। एएसआई द्वारा किए गए खुदाई से मिली शिलालेख और कलाकृतियां इस स्थान की ऐतिहासिक और शैक्षिक महत्व को उजागर करती। हम प्रतिदिन आपसे पांच ऐसे जरूरी सवाल और उसके जवाब बताएंगे जो कि बीपीएससी, Bihar पुलिस दारोगा समेत एसएससी जैसी अन्य प्रतियोगी परीक्षाओं में काम आएंगे। सवाल इतिहास, Bihar स्पेशल, विज्ञान, करंट अफेयर्स और भूगोल से रहेंगे। पूछे गए पांचों सवालों में आपने कितना सही उत्तर दिया ये हमें कमेंट करके जरूर बताइएगा। आज का हमारा पहला सवाल है, हाल ही में steel authority of India limited ने किस कंपनी के साथ एक समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर किया? ऑप्शन ए है टाटा स्टील, ऑप्शन बी है John Cockerill India limited, option C है लार्सन एंड टुब्रो और ऑप्शन डी है हिंदुस्तान इस्पात लिमिटेड। इसका सही उत्तर होगा जॉन कॉकरिल इंडिया लिमिटेड। हाल ही में अंतर्राष्ट्रीय पर्यटन मार्ट का आयोजन कहाँ किया गया? ऑप्शन ए है कार्बोट, ऑप्शन ए है Corbett national park, option B है Kaziranga national park, option C है कान्हा नेशनल पार्क और ऑप्शन डी है ताडोबा नेशनल पार्क। इसका सही उत्तर होगा कांजीरंगा नेशनल पार्क। हाल ही में किस भारतीय क्रिकेटर ने संन्यास की घोषणा की है? ऑप्शन ए है भुवनेश्वर कुमार, ऑप्शन बी है मोहम्मद शमी, ऑप्शन सी है दीपक चाहर, ऑप्शन डी है सिद्धार्थ कौल। इसका सही उत्तर होगा सिद्धार्थ कौल। <clears throat> प्रसिद्ध शहनाई वादक उस्ताद बिस्मिल्लाह खां का जन्म कहाँ हुआ था? ऑप्शन ए है Madhubani, ऑप्शन बी है डुमराव बक्सर, ऑप्शन सी है पटना सिटी, ऑप्शन डी है सहरसा महिषी। इसका सही उत्तर होगा डुमराव बक्सर। सीएम नीतीश कुमार ने वृद्धजन पेंशन योजना का शुभारंभ कब किया था? ऑप्शन ए है 14 जून 2019, ऑप्शन बी है 5 अप्रैल 2019, ऑप्शन सी है 15 जुलाई 2019 और ऑप्शन डी 18 अगस्त 2018। इसका सही आंसर होगा 14 जून 2019। बीते दिन हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का जवाब आप लोगों में से बहुत लोगों ने हमारे कमेंट बॉक्स सेक्शन में लिख कर दिया है। जिन्होंने हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का जवाब दिया है उनके नाम है मोतीलाल कुमार, मोहम्मद जाम्स, राजीव कुमार, अमरिंद्र महतो, बाबूलाल मरांडी, कृष्णा प्रसाद, वेद प्रकाश सिंह, छोटू रजा, दिनेश महतो, दीपक कुमार राजपूत, अनीश कुमार झा, सानवी गुप्ता, अनवर करीम खान, रंजीत मिश्रा, राम बाबू दास, दुर्गा कुमार, सुजीत यादव, ज्योति कुमारी, अमरजीत, ओम शांति, फिरोज खान, मोहम्मद मोहम्मद साकिर हुसैन, सरवन कुमार, गोलू कुमार, अभिनय गुप्ता, अतीक खान, श्याम नंदन चौधरी, अरबाज अंसारी, जितेंद्र ठाकुर।
इसी के साथ बढ़ते हैं आज के सवाल की ओर। आज का सवाल है, अपने बुजुर्गों से कुछ खास बातें जो आपने सीखी हो वो क्या है? आप अपना जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन में लिख के जरूर बताइएगा। आज के लिए इतना ही। Bihar के तमाम खबरों के साथ बने रहने के लिए Bihari news देखते रहिए और साथ ही अगर आप यूट्यूब चैनल पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और अगर आप फेसबुक पेज पर देख रहे हैं तो हमारे पेज को लाइक और फॉलो जरूर कीजिएगा। धन्यवाद।